नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा पांच के हिंदी विषय का इकाई ग्यारह पढ़ेंगे, जिसका नाम है sachcha balak. यह एक जीवन प्रसंग है। इस जीवन प्रसंग में सच्चाई का महत्व बताया गया है। जीवन में चाहे कितनी भी मुश्किलें आए, पर जो मनुष्य अपने आदर्श को नहीं छोड़ता है वह महान बनता है। ऐसे ही एक बालक की कहानी हम इस इकाई में पढ़ेंगे। एक समय की बात है, जब लोग एक जगह से दूसरी जगह चलकर जाया करते थे, उस वक्त की यह बात है। एक लंबा काफिला बगदाद की ओर जा रहा था। काफिला यानी कि बहुत ही बड़े यात्रियों का समूह एक बार बगदाद शहर की ओर जा रहा था। यहाँ पर आप बगदाद शहर देख सकते हैं कहाँ पर है। रास्ते में उस पर डाकू टूट पड़े और लूटमार करने लगे। यह काफिला बगदाद शहर की ओर जा रहा था, तब रास्ते में उस पर डाकू टूट पड़ते हैं और यह काफिले पर लूटमार करने लगते हैं, यानी कि सभी लोगों के पास से कुछ न कुछ चीजें वह लूट लेने लगे। उस काफिले में एक नौ वर्ष का बालक भी था। वह बालक था, इसलिए वह एक और चुपचाप खड़ा हो गया और जो कुछ भी हो रहा था, यानी कि लूटमार हो रही थी, यह लूटमार को वह देख रहा था। एक डाकू की नजर उस लड़के पर पड़ी, यानी कि इस बालक पर पड़ती है जो यह लूटमार को चुपचाप देख रहा था। लड़के के पास आकर वह डाकू कड़क कर बोला, यानी कि कठोरता से बोलता है, तेरे पास भी कुछ है? डाकू की बात सुनकर लड़का कहता है, मेरे पास चालीस अशरफिया है। अशरफिया यानी कि सोने के सिक्के। तो यह लड़का डाकू को कहता है कि मेरे पास चालीस सोने के सिक्के है, यानी कि अशरफिया है। तो डाकू चकित होकर यानी कि आश्चर्य में आकर कहता है, क्या कहा, तेरे पास चालीस अशरफिया है? तो लड़का कहता है, जी हाँ, मेरे पास चालीस अशरफिया है। तो डाकू लड़के का हाथ पकड़कर सरदार के पास ले गया और उसने अपने सरदार से कहा, यह लड़का अपने पास चालीस अशरफिया बता रहा है। तो जो डाकू था वह तो इस लड़के को अपना हाथ पकड़कर सरदार के पास ले जाता है और सरदार को जाकर कहता है कि यह लड़का ऐसा कह रहा है कि इसके पास चालीस अशरफिया है।
डाकुओं का सरदार लड़के से कहता है, तेरी अशरफिया कहाँ है? तो लड़के ने अपनी सदरी, सदरी यानी कि जाकिट, यह चित्र में आप यह बच्चे का जाकिट यानी कि सदरी देख सकते हो। तो यह लड़के ने अपनी सदरी फाड़कर उसमें जितनी भी अशरफिया छुपी थी वह निकाल ली और सरदार के सामने रखते हुए कहा कि यह देखो, यह मेरी अशरफिया है। तो सरदार को आश्चर्य हुआ और लड़के से कहता है, अशरफियों को इस प्रकार से रखने का उपाय तुम्हें किसने बताया था? तो लड़का कहता है कि मेरी माँ ने इनको सदरी के अस्तर में सी दी। अस्तर यानी कि सिले कपड़े के भीतर की तह में छिपा दी थी, जिससे किसी को पता न चले कि मेरे पास अशरफिया है। डाकुओं के सरदार ने लड़के से कहा कि तो तूने अशरफियों का पता हमें क्यों बता दिया? तब लड़का कहता है कि मैं झूठ कैसे बोलता, मेरी माँ ने कहा था कि बेटा सदैव यानी कि हमेशा सच बोलना, झूठ बोलना पाप है। लड़का कहता है कि मेरी माँ ने मुझे सिखाया है कि हमें हमेशा सच बोलना चाहिए, झूठ बोलना नहीं चाहिए। तब सरदार डाकुओं से कहता है कि यह छोटा बच्चा अपनी माँ का इतना कहना मानता है कि ऐसे संकट में भी झूठ नहीं बोला। यानी कि सरदार अपने डाकू साथियों से कहता है कि यह बच्चा छोटा है, फिर भी अपनी माँ का कहना इतना मानता है कि ऐसे संकट की घड़ी में भी झूठ नहीं बोलता है। जबकि हम लोग बड़े होकर भी ईश्वर के बताए नेक रास्ते पर यानी कि सही रास्ते पर नहीं चलते हैं और लूटमार करते रहते हैं। सरदार की बात सुनकर सब डाकू ने कहा कि सरदार आपकी बात तो ठीक है। तब सरदार अपने डाकू साथियों से कहता है कि इनका लुटा हुआ सामान इन्हें वापस कर दो, यानी कि इन्हें लौटा दो, काफिले का पूरा सामान उसको लौटा दो। तो डाकुओं ने सब सामान वापस कर दिया और इतना ही नहीं, आगे कभी लूटमार न करने की प्रतिज्ञा भी ली। सच बोलने वाले इस बालक का नाम अब्दुल कादिर था। बड़ा होकर यह बालक एक महान संत हुआ। उनकी समाधि यानी कि मकबरा मजार बगदाद शहर में है।
वहाँ पर प्रत्येक वर्ष बड़ी संख्या में लोग दर्शन के लिए जाते हैं। यह प्रसंग सत्य घटना आधारित है। सच बोलने के कारण अब्दुल कादिर को आज भी हम याद करते हैं और उनके दिखाए रास्ते पर चलने का प्रयास करते हैं। अब हम इस इकाई में दिए गए नए शब्दों का अध्ययन करते हैं। पहला शब्द है काफिला, यानी कि यात्रियों का समूह। अशरफिया, यानी कि सोने के सिक्के। वापस करना, यानी कि लौटाना। सदरी, यानी कि जाकिट। सरदार, यानी कि नेता। अस्तर, सिले कपड़े के भीतर की तह। समाधि, यानी कि मकबरा या फिर मजार। माँ, यानी कि जननी या फिर माता। सदैव, यानी कि हमेशा या तो फिर सर्वदा। नेक, यानी कि ईमानदार। ईश्वर, यानी कि भगवान या तो फिर प्रभु। मुहावरे। पहला मुहावरा है नेक रास्ते पर चलना, यानी कि सही रास्ते पर चलना। दूसरा है कड़क कर बोलना, यानी कि कठोरता से बोलना। अभ्यास। प्रश्न नंबर एक, ऐसा क्यों कहा? सरदार के पूछने पर लड़के ने कहा, मेरे पास चालीस अशरफिया है। उत्तर, लड़के से उसकी माँ ने कहा था, बेटा सदैव सच बोलना, झूठ बोलना पाप है। लड़के ने उसकी माँ की सीख मान ली थी। वह अपनी माँ के साथ गद्दारी करना नहीं चाहता था, इसलिए सरदार के पूछने पर लड़के ने साफ साफ बता दिया, मेरे पास चालीस अशरफिया है। दूसरा प्रश्न, सरदार ने डाकुओं से कहा, लुटा हुआ सामान वापस कर दो। उत्तर, लड़के ने अपनी मां की सीख के अनुसार डाकुओं को साफ साफ बता दिया कि उसके पास चालीस अशरफिया है। लड़के की यह ईमानदारी देखकर सरदार प्रभावित हुआ और लुटमार से उसे नफरत हो गई। इसलिए सरदार ने डाकुओं से कहा, लुटा हुआ सामान वापस कर दो। प्रश्न नंबर दो, पढ़िए और लिखिए। यहाँ पर पहला है, लड़का कहता है मेरे पास चालीस अशरफिया है। दूसरा, आसमान में घनघोर बादल छाए हैं। तीसरा, माँ ने कहा था, बेटा सदैव सच बोलना। चौथा, हमेशा सत्य की ही जीत होती है। पांचवा, हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है। प्रश्न नंबर तीन, आप अब्दुल कादिर की जगह होते तो क्या करते? उत्तर, अब्दुल कादिर की जगह मैं होता तो कादिर की तरह मैं भी सच बोलकर अशरफिया डाकुओं को दे देता। डाकुओं से कहता कि मैं इतना छोटा होते हुए भी सच बोलता हूँ और एक आप है कि भगवान के बताए हुए नेक रास्ते पर नहीं चलते और इस प्रकार बेईमानी की कमाई खाते हो। प्रश्न नंबर चार, पढ़िए और समझिए। यहाँ पर हम विरुद्धार्थी शब्द लिखेंगे। माँ का विरुद्धार्थी है बाप, बड़ा का विरोधी होगा छोटा, सच का विरोधी होगा झूठ, नेक का विरोधी है बेईमान, प्रसिद्ध का विरोधी है अप्रसिद्ध, आज का विरोधी है कल और पास का विरोधी है दूर। प्रश्न नंबर पाँच, sachcha balak कहानी का कथन एवं लेखन कीजिए। एक समय की बात है, एक लंबा काफिला बगदाद की ओर जा रहा था। रास्ते में उस पर डाकू टूट पड़े और लुटमार करने लगे। उस काफिले में एक नौ वर्ष का बालक था। वह एक और चुपचाप खड़ा होकर यह लूटमार देख रहा था। एक डाकू ने उस लड़के को देखा तो उससे भी पूछा। लड़का सच बोला। उसने अपनी सदरी का उस्तर फाड़कर चालीस अशरफियां निकाली और उस डाकू को दे दी। डाकुओं के सरदार को आश्चर्य हुआ कि इतने छोटे लड़के ने अपनी अशरफियां छुपाई क्यों नहीं। लड़के से पूछने पर उसने बताया कि वह अपनी माँ की सच बोलने की सीख मानता है। वह ऐसे मुसीबत के समय में भी माँ के साथ गद्दारी करना नहीं चाहता, इसलिए वह सच बोला। इतने छोटे लड़के को अपनी माँ की सीख पर अडिग रहते देखकर डाकू और उनके सरदार का दिल पसीज गया। उन्होंने लुटा हुआ माल वापिस कर दिया और नेक रास्ते पर चलने की प्रतिज्ञा की।
सच बोलने वाले इस बालक का नाम अब्दुल कादिर था। वह बड़ा होकर महान संत हुआ। उनकी समाधि बगदाद में है। वहां बड़ी संख्या में लोग दर्शन के लिए जाते हैं। प्रश्न नंबर छह, पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर हमें हिंदी दैनिक पत्र के समाचार दिए हुए हैं, तो यह आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं, तो आपको यह ठीक से एक बार पढ़ लेना है। हिंदी दैनिक पत्र का आधा हिस्सा हमें यहाँ पर भी दिया हुआ है, तो यह आप एक बार ठीक से पढ़ ले। उसके बाद हम उसके नीचे दिए हुए प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। प्रश्न नंबर एक, अखबार में छपा समाचार कब प्रसिद्ध हुआ है? उत्तर, अखबार में छपा समाचार 28 अगस्त 2011 के दिन प्रसिद्ध हुआ है। दूसरा सवाल, समाचार की हेडलाइन पढ़िए। उत्तर, वडोदरा में पहली बार गणेश जी की मिट्टी की प्रतिमा स्थापित होगी। तीसरा सवाल, समाचार किसके बारे में है? उत्तर, समाचार वडोदरा में गणेशोत्सव के लिए तैयार होने वाली गणेश जी की 22 फुट ऊंची और 800 किलो वजन की मिट्टी की प्रतिमा के बारे में है। प्रश्न नंबर चार, समाचार पत्र के संदर्भ में कोई चार प्रश्न बनाकर उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न, ये किस शहर के समाचार है? उत्तर, ये वडोदरा शहर के समाचार है। ब, कौन से मंडल ने गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय किया है? उत्तर, ताड़फलिया सार्वजनिक युवक मंडल ने गणेश जी की प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय किया है। क, गणेश जी की प्रतिमा किससे बनाने का निर्णय किया है? उत्तर, गणेश जी की प्रतिमा मिट्टी से बनाने का निर्णय किया है। ड, प्रतिमा निर्माण के लिए किसको बुलाया गया है? उत्तर, प्रतिमा निर्माण के लिए कोलकाता से विशेष मूर्तिकार को बुलवाया गया है। पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द ढूंढिए। पहला शब्द है नगर, जिसका समानार्थी होगा शहर।
दूसरा शब्द है बड़ी, जिसका समानार्थी होगा विशालकाय। तीसरा शब्द है गणपति, जिसका समानार्थी होगा गणेश। चौथा शब्द है खास, जिसका समानार्थी होगा विशेष। पांचवा शब्द है अतिथि, जिसका समानार्थी है मेहमान। छठा शब्द है मूर्ति, जिसका समानार्थी होगा प्रतिमा। swadhyay प्रश्न नंबर एक, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर पहला प्रश्न है, काफिला कहाँ जा रहा था? उत्तर, काफिला बगदाद जा रहा था। दूसरा प्रश्न, बालक की उम्र कितनी थी? उत्तर, बालक की उम्र नौ साल की थी। तीसरा प्रश्न, लड़के के पास कितनी अशरफिया थी? उत्तर, लड़के के पास चालीस अशरफिया थी। चौथा प्रश्न, लड़के ने अशरफिया कहाँ रखी थी? उत्तर, लड़के ने अशरफिया अपनी सदरी के अस्तर में रखी थी। पांचवा प्रश्न, लड़के की मां ने उसे क्या सीख दी थी? उत्तर, लड़के की मां ने उसे हमेशा सच बोलने की सीख दी थी। छठा प्रश्न, डाकुओं ने लड़के से क्या सीखा? उत्तर, डाकुओं ने लड़के से ईमानदारी सीखी। उन्होंने सोचा कि इतना छोटा लड़का अपनी मां की सीख मानकर चलता है और हम हैं कि अपने भगवान के बताए हुए नेक रास्ते पर नहीं चलते। उस दिन से उन्होंने लुटमार करना छोड़ दिया और नेक रास्ते पर चलने की प्रतिज्ञा की। सातवां प्रश्न, सच बोलने वाला बालक कौन था? उत्तर, सच बोलने वाला बालक अब्दुल कादिर था। आठवां प्रश्न, अब्दुल कादिर की समाधि कहाँ है? उत्तर, अब्दुल कादिर की समाधि बगदाद में है। प्रश्न नंबर दो, सही जोड़े मिलाइए और वाक्य प्रयोग कीजिए। पहला है कड़क कर बोलना, यानी कि कठोरता से बोलना। वाक्य है, माता कड़क कर बोले तो बेटा सही रास्ते पर चलने लगा। दूसरा है घुटने टेकना, यानी कि हार मानना, जिसका वाक्य है अंग्रेजों ने गांधी जी के आगे घुटने टेक दिए। तीसरा है नेक रास्ते पर चलना, यानी कि सही रास्ते पर चलना। वाक्य, गुरुजी हमको नेक रास्ते पर चलने की सीख देते हैं। चौथा है आंखों का तारा, यानी कि बहुत प्यारा। वाक्य, माँ के लिए बेटा अपनी आंखों का तारा है। पांचवा, कान फूंकना यानी कि कान में कहना। वाक्य है, कई बच्चे अपने मित्र के कान फूंककर उनमें झगड़ा करवाते हैं। धन्यवाद। फिर से मिलेंगे एक नए इकाई के साथ।